हिम्मत नहीं होती थी जाके बात करने में। नहीं, चिराग जी के अथक प्रयास से ही भारतीय जनता पार्टी में उसमें हमारा गठबंधन हुआ था, जो निरंतरता में चला रहा था। Chirag Paswan जी को ताकत देगी और हमको लगता है कि देखिएगा कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा वोट ज़्यादा से जीतने वालों में Chirag Paswan जी हमको लगता है रहेंगे। ऐसी कोई चुनौती नहीं है। bihar में 40 की 40 सीट भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में एनडीए जीतने जा रहा है, कोई चुनौती नहीं है।
नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। केंद्रीय मंत्री और आरएलजेपी प्रमुख पशुपति कुमार Paras ने कहा है कि हाजीपुर से ही वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। हमारे साथ है लोजपा रामविलास के bihar प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी जी। सर, पशुपति कुमार Paras कल कह रहे हैं कि हाजीपुर से ही वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, यानी कि Chirag Paswan के खिलाफ वो ताल ठोकने के लिए तैयार बैठे हैं।
देखिए, सब दल का अपना अपना अधिकार है चुनाव लड़ने के लिए और यही तो हमारे संविधान की ताकत है कि हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का अधिकार है।
जी।
तो लड़ना सबका अधिकार है, तो लड़ना चाहिए।
जी, लेकिन अभी तक वो अपने आप को एनडीए में बताते थे, उसके बाद ठीक ऐलान करना, क्या आपको लगता है कि गठबंधन धर्म का वो पालन नहीं कर रहे हैं?
अब ये तो आपको उनसे पूछना चाहिए। मान लीजिए हम भी आप ही लोग के माध्यम से देखें कि तीन सीटों की घोषणा भी कर दिए हैं और इंतज़ार भी कर रहे हैं और भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री पद हैं अभी जब तक ये लागू नहीं हो जाता है आचार संहिता, तो अब उनका क्या है क्या नहीं है इस बारे में उन्हीं से बेहतर कर सकते हैं।
जी। आचार संहिता।
वैसे हिंदुस्तान में यही लोकसभा का चुनाव में ही तो एक खूबसूरती है कि इसमें पांडिचेरी से भी लड़ सकते हैं, वायनाड से भी लड़ सकते हैं, कहीं से सब लोग स्वतंत्र हैं लड़ने के लिए, लड़ने का अधिकार है।
जी, एक तरफ कहा जा रहा है कि एनडीए में बीजेपी दोनों पार्टियों से बातचीत कर रही थी, लेकिन Chirag Paswan की पार्टी को कहा जा रहा है कि पाँच सीट दिया गया, वहीं दूसरी ओर पशुपति कुमार Paras को जीरो सीट दिया। उस पर उनका कहना है कि उनके साथ अन्याय हुआ है।
तो जिसे कह रहे हैं कह ही रहे हैं, तो हम भी मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं। न्याय न्याय मैं इस पे नहीं कुछ कहना चाहता हूँ, बस इतना जानता हूँ कि मेरे नेता आ, की लोकप्रियता है और मेरे नेता 2014 से जब पहली बार भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन कराने में उसमें हमारे संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान जी थे, किसी की हिम्मत नहीं होती थी जाके बात करने में।
जी।
नहीं, चिराग जी के अथक प्रयास से ही भारतीय जनता पार्टी में उसमें हमारा गठबंधन हुआ था, जो निरंतरता में चला रहा था और बीस में थोड़े दिन के लिए हम लोग अलग हुए थे। फिर हम लोग दल में आए और प्रधानमंत्री जी उनको गले लगाए, एक छोटे भाई की तरह उन्होंने सम्मान दिया। और जब हमारे संस्थापक अस्पताल में थे उस समय भी एक परिवार की तरह उन्होंने देख रेख किया। तो निश्चित रूप से हमारे नेता का मोदी जी से और अमित शाह जी से एक अपना रिश्ता है, तो उस रिश्ते को लगातार हमारे नेता कायम रखे हुए हैं।
जी, लेकिन वो तो कहते हैं कि सबसे विश्वसनीय एलआई पशुपति कुमार Paras की ही पार्टी थी, उसके बावजूद भी उनको सम्मान नहीं दिया गया, जो इधर उधर हो रहे हैं उनको पाँच सीट दे दिया गया।
अब वो क्या कर रहे हैं उनके बात का मैं जवाब नहीं देना चाहता हूँ। उनको कहने का बोलने का अधिकार है, बोलें। मैं जानता हूँ कि मेरी पार्टी बूथ स्तर तक मेरे पास ताकत है, बूथ स्तर तक मेरी कार्यकर्ताओं की बहुत लंबी फौज है। और Chirag Paswan की जो दो इधर दो साल में जो लोकप्रियता बढ़ी है, bihar के लोगों ने bihar फर्स्ट bihar फर्स्ट पे अपना मुहर लगाया है। और bihar में जो Chirag Paswan जी ने संघर्ष किया है, लोगों के बीच जाकर अपनी बातों को रखा है, उस पर लोगों ने अपना मुहर लगाया है और उनको आशीर्वाद देने का काम किया है।
जी। जी, एक सवाल है कि हाजीपुर से वो सिटिंग सांसद हैं, केंद्र में मंत्री है, Chirag Paswan के सामने उनके लड़ने से क्या आपको लगता है कि आप लोग पर कुछ असर पड़ेगा? आप लोग तैयार हैं उस चुनौती के लिए?
देखिए, कोई असर नहीं, चुनौती उनौती कुछ है नहीं वहाँ, और कोई असर उसर पड़ने नहीं जा रहा है। वहाँ Chirag Paswan की आंधी चल रही है। जब देखिए एक बार लोगों को पता चलता है, जब रामविलास पासवान जी थे तब का डेवलपमेंट और जब बीच में नहीं थे तब का डेवलपमेंट, लोग जनता मालिक होती है।
जी।
यही लोकतंत्र की खूबसूरती, इसमें ताकत जनता के पास है। तो जनता ने तो आप देखे होंगे कि पछता रही थी, अब जनता फिर पुनः हमारे नेता आदरणीय Chirag Paswan जी को ताकत देगी। और हमको लगता है कि देखिएगा कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा वोट ज़्यादा से जीतने वालों में Chirag Paswan जी हमको लगता है रहेंगे।
जी, आखिर में एक सवाल है कि एनडीए से करीब करीब पशुपति कुमार बाहर बा, Paras बाहर हो गए हैं, अगर लालू प्रसाद यादव के साथ जाते हैं तभी आप चुनौती नहीं मानते हैं?
कहीं से कोई चुनौती नहीं है। Bihar में 40 की 40 सीट भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में एनडीए जीतने जा रहा है, कोई चुनौती नहीं है।
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये लोजपा रामविलास के bihar प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी, दिल्ली से news4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।